प्रभात, कक्षया दस्वी, विशय हिंदी, पाठ माता का अंचल, व्याख्यान संख्या एक, पाठ परीचे, माता का अंचल पाठ, शिव पूजन साहई द्वारा रचित, आंचली को पिन्यास, देहाती दुनिया का एक अंच है, जिसमें लिखक ने ततकालीन समाज के ग्राम बच्पन में लेखक का पिता से अधिक जुडा, पन्यास के प्रमुख पात्र तारकेश्वर ने अपने माता पिता तथा अपने बच्पन के साथियों के साथ जुड़ी भावनाओं को चित्रित किया है, तारकेश्वर नाथ जी के पिता उन्हें प्यार से भोलानाथ कहकर पुकारते थे भोलानाथ के पिताजी सुभे उठकर नहा दोकर पूजा के लिए बैठ जाते भोलानाथ का अपनी माता से केवल दूद पीने तक का नाता था इसलिए पिताजी के साथ ही वे बैठक में सोया करते पिताजी जब उठते भोलानाथ को भी सुभे अपने साथ ही उ नगा देते, त्रपुंड का आर्थ होता है आर्धचंद्राकार रिखाएं बना देना. भुलानात के सिर पर लंबी लंबी चटाएं थी, भुला बं भुला बन जाते। पिताजी को बाबुजी तथा माता को मैया कहकर पुकारते। बाबू जी जब रामायन का पाठ करते तब भोलानाथ उनके पास पैठ कर आईने में अपना महुनिहारा करते थे जब बाबू जी उन्हें देखते तो भोलानाथ शर्मा कर आईना नीचे रख देते थे अगला संकेत बिंदू पिताजी के साथ गंगा जी तक जाना पूजा पाठ के बार पिताजी हजार बार राम नाम लिख कर उसे पाठ करने की पोथी पोथी का आर्थ है पुस्तक के साथ बांध कर रख देते पाति सो बार कागज के छोटे छोटे टुपडों पर राम नाम लिपकर, आटे की गोलियों पर लपेटकर गंगाजी की ओर चलते भोलानाथ उनके कंधे पर विराजमान रहते जब बाबुजी गंगा जी में मच्छियों को खिलाने के लिए एक-एक गोली फेकते, तब भुलानात कंधे पर बैठे बैठे हसा करते थे घर लोडते सन्य, भुलानात के बाबुजी उसे पेडों की छुकी हुई टहनियों पर विठाकर जूला जूलाते थे अगला संकेत बिंदू है पिताजी के साथ कुष्टी लड़ना कभी कभी बाबुजी भोलानाथ के साथ कुष्टी भी लड़ते थे पिताजी जान बूझ कर हार जाते और भोलानाथ के आत्मविश्वास को बढ़ावा देते जब बाबुजी पीठ के बलेट जाते तो भोलानाथ उनकी छाती पर चड़कर उनकी लंबी-लंबी मूचें हीचने लगते वे हसते हुए उनके हाथों को चुम लेते जब भोला से खटा और मिठा चुमा मांगते तब भोलानाथ बारी-बारी से अपना बाया और दाया गाल उनके मूँ की और कर देते बाएं का खटा तथा दाएं का मिठा चुमा लेने लगते तब पिता जी अपनी दाड़ी या मूच भोला के कोमल गालों पर गड़ा देते थे जंजला कर भोलानाथ उनकी मूचें नोचने लग जाते थे बाबुजी बनावटी रोना रोने लगते तब भोलानाथ खिल खिला कर हसने लग जाते थे अगला संकेत बिंदु है माता पिता द्वारा भोलानाथ को खाना खिलाना जब होलानात बाबुजी के साथ घर आते तब खाना खाने बैठते बाबुजी अपने हाथों से खाना खिलाते पर्म की मा को लगता कि ऐसे बच्चे का पेट नहीं भरता कम खाने पर भी वैसा मज़ता है कि उसने बहुत खा लिया है उसकी मा कहती कि जब खाएगा बड़े-बड़े कोर तब दुनिया में पाएगा ठोर मा के हाथ से खाने पर बच्चों का पेट भी भरता है मा, तोता, मैना, कबुतर, हंस, मौर, आधी के बनावटी नाम से कोर बनाकर भोलानाथ को यह कहते हुए खिलाती जाती कि जल्दी खालो नहीं तो उड़ जाएंगे पर भोलानाथ उन्हें उड़ने का मोका नहीं देते और जल्दी से खा लेते खाना खा लेने के बाद भोला को खेलने के लिए भेज दिया जाता भोला उचल कूद कर लकडी का घुड़ा लेकर नम धड़ंग बाहर गली में खेलने के लिए निकल जाते अगला संकेत बिन्दू है मा द्वारा भोलानाथ के सर पर तेल लगाना जब कभी मा भोलानाथ को जबरदस्ती पकड़ कर उसके सर में सरसों का तेल डालती तक भोलानाथ रोने लगते और बाबुजी भी मा पर बिगडने लग जाते थे पर वे सिर को तेल से सराबोर करके ही छोड़ती थी काजल की बिन्दी लगा कर भोलानात की चोटी गूती और उसमें फूलदार लट्टू बांकर रंगीन कुर्टा टोपी पहना देती थी इससे भोलानाथ खासे कनहिया बन आप बाबुजी की गोद में सिसकते सिसकते बहार आजाते बहार आकर बच्चों का जुन मिल जाता, भोलानाथ उन साथियों को देखते ही सिसकना भूल जाते बाबुजी की गोध से उतर कर उस दल में शामिल होकर तमाशे करने लगते वे सब मिलकर तरहें तरहें के नाटक खेलते थे अगला संकेत गिंदू है बोलानाथ और उनकी मित्र मंडली द्वारा बच्पन में खेले गए तमाशे चबूत्रे का एक कोना नाटक घर बनता था बाबुजी की जिस छोटी चोकी पर बैटकर नाते वही रंग मंच बनता उसी पर सरकंडे के खंबों पर कागज का छोटा सशाम्याना तान कर मिठाईयों की दुकान बनाई जाती चिलम के खोचे पर कपड़े के थालों में धेले के लड़ू, पत्तों की पूरी कचोरियां, गीली मिट्टी की जलेबियां तथा तूटे-फूटे हुए घड़े के टुक्डों के बताशे आदी मिठाईयां सजाई जाती बर्तनों और जस्ते के छोटे-छोटे टुक्डों के पैसे बनते, बच्चे ही दुकान दार बनते और खरीदार भी थोड़ी देर बार मिठाई की दुकान बन कर घरोंदा बनाने लगते मिठी की दिवार और तिनकों का छपपर दातुन के खंबे, धियासलाई की पेटियों के किवार, घड़े के मुहले की चुला चक्की, दिये की कड़ाई और बाबु जी की पूजा वाले आचमनी कल्ची बन जाती थी पानी के घी, मिठी का आटा, बालू की चीनी में से वे बच्चे दावत तयार करते तथा वे ही दावत खाने बैठते जब बच्चे लाइन बना कर खाने बैठते तब बाबु जी भी उस पंक्ती में अंतिम सेरे पर भोजन करने के लिए बैठ जाते थे बाबु जी को देखते ही बच्चे हसकर घरोंदा तोड़कर भाग जाते थे बाबु जी भी हस्ते हस्ते लोटपोट हो जाते और पूछने लगते कि फिर कब भोज होगा भोलाना कभी कभी बच्चे बरात का जुलूस भी निकालते थे कनस्तर का तंबूरा बजाते आम के उगते हुए पोधों को गिसकर शेहनाई बजाई जाती तूटी चुहे गाने की पालकी बनाते भोलानाथ समधी बनकर बकरे पर चड़ते बारात एक कोने से चलकर दूसरे कोने तक पहुँचती लकडियों की पट्रियों से घिरे गोबर से लिते आम और केले की टहनियों से सजाए हुए छोटे से आंगन में कल्षा रखा होता वहीं पहुचकर बारात वापस लोटा थी लोटते समय खटोली पर लाल कपड़ा डालकर उसमें दुलहन को बिठाकर वापस लाया जाता लोटते समय जब बाबुजी जैसे ही लाल कपड़ा उठाकर दुलहन का मुँदेफने लगते सभी बच्चे हसकर वहाँ से भाग जाते थोड़े समय बाद फिर लड़कों की मंडली इकठी होती और राय दी जाती कि अब खेती की जाए जब उत्रे को खेत मान लिया जाता दो लड़कों को बैल बना कर बड़ी मेनद से खेत जोते बोए और पटाए जाते जल्दी ही फसल तयार हो जाती और कटाई का काम भी शुरू हो जाता काटते समय गाते थे उँच नीच में बही क्यारी जो उपजी सो बही हमारी फसल को एक तरफ रखकर उसे पैरों से रोंद डालते कसोरे कसूप बना कर उसाते और मिटी के दिये तराजू पर तोल कर राशी तयार कर देते थे इसी बीच बाबु जी आकर पूछते कि इस साल की खेती कैसी रही बोलानात बाबु जी पूछते वैस्त तभी बोलानात सभी लड़कों के साथ जूट मूट के खेत खलियान को छोड़ कर हसते हिए वहां से भाग जाते जब बच्चे जूट मूट के खेल खेला करते कई या त्री भी ठिठक कर देखते और उनका तमाशा देखने लग जाते थे अगला संकेत लिन्दु है बाल जीवन की अन्यस्मरति हैं ददरी के मेले में जाने वाले आदमियों का जूट देखते तो सभी बच्चे उछल कूद कर चिलाने लगते चलो भाईयो ददरी सातू पिसान की मोटरी किसी दूले के आगे चाती हुई ओहार दारपाल की देखते तो खूब जोर से चिलाने लगते रहरी में रहरी पुरान रहरी डोला के कनिया हमार महरी भोलानात को याद है कि एक बार बुढ़े दूले ने उन्हें धेलों से माल कर दूर तक खदेड़ा था उसके घोडे जैसे मुहों को देखकर भोलानात को पड़ी हैरानी होती कि नैजाने किस ससूर ने ऐसा जमाई ढूंडा है कभी कभी आंधी आती, सभी लड़के बाग की ओर तोड़ पड़ते, चुन-चुन गोपी आंग खाते थे एक दिन जोरों से आंधी आई, आकाश काले बादलों से ढग गया बादल गरजने लगे, बिजली चमकने लगी, ठंडी हवा चलने लगी सभी लड़के चिला उठे, एक पैसा की लाई, बाजार में छितराई, बरखा उधरे भी लाई, परंतु वर्षा नहीं रुकी, बलकी ओर तेज हो गई सभी लड़के पेड की जड़ के तने से चिपक कर खड़े हो गए, जैसे कुत्ते के कान में छोटे किड़े चिपक जाते हैं वर्षा बंध होते ही बाग में भहुत से बिच्छू नजर आए, सभी ड़कर भागने लगे, उन लड़कों में बैजू बड़ा धेट था अचानक रास्ते में बूढे मूसं तिवारी मिल गए, बैजू ने उन्हें चड़ाया, बुढ़वा बेईमान मांगे करेले का चोखा सभी लड़कों ने बैजू के सुर में सुर मिला कर चिल्लाना शुरू कर दिया जैसे ही तिवारी जी ने लड़कों को खदेडा, तो सभी अपने अपने घर तेजी से भागे जब तिवारी जी को कोई लड़का ने मिला, तो वे सीधे पाठशाला पहुंचे वहां से उन्होंने चार लड़कों को भूलानाथ और बैजू को पकड़ लाने के लिए कहा बैजू तो भाग गया, भूलानाथ लड़कों द्वारा पकड़ लिया गया गुरू जी ने भूलानाथ की खूब खबर ली जैसे ही बाबुजी को पता चला वैसे ही विपाटशाला दोड़ते हुए आई भोलानाथ को गोदी में उठा कर चुप कराने लगे उन्होंने गुरुजी से विंती की और भोलानाथ को घर ले आए रास्ते में लड़कों का जुन मिला जो जोर जोर से गा रहा था माई पकाई गरर गरर पुआ हम खाई पुआ ना खेलब जुआ लड़कों को नाचते और गाते देख भोलानाथ जिद कर पाबुजी की गोद से उतर गए और लड़कों की मंडली में जाकर शामिल हो गए सब लड़के मक्य की खेत में दोड पड़े वहां चिडियों का जुंड चर रहा था वे तोड दोड कर चिडियों को पकड़ने लगे पर एक भी हाथ ने लगी भोलानाथ खेत से अलग खड़े होकर गा रहे थे रामजी की चिरई रामजी का खेत खालो चिरई भर भर पेट कुछी दूरी पर बाबुजी और गाम के कई आदमी खड़े होकर तमाशा देख रहे थे और हसकर कह रहे थे कि चिडिया की जान जाए लड़कों का खिलोना ठीक ही कहा गया है लड़के और बंदर पराई पिडा नहीं समझते अगला संकेत बिंदू शरारत महंगी पड़ना एक बार सभी लड़के टीले पर चड़कर चूहों के बिल में पानी डालने लगे नीचे से उपर पानी फेकने के कारण सभी ठक गए थे गनेश जी के चुहे की रक्षा के लिए सिवजी का सांप निकल आया सभी रड़के डर कर भागे किसी के सिर पर चोट लगी तो किसी के दाउट तूटे भोलानात का सारा शरीर लहू लोहान हो गया काटे लगने से पैल छलनी हो गए वे रोते चिलाते हुए घर में उगसे उस समय बाबुजी बैठक के बरामदे में बैठे हुका गुड़गुडा रहे थे उनके बार-बार पुकारने पर भी भोलानात उनकी पुकार अनसुनी कर अपनी मा की गोद में चले गए उस समय भोलानात की मा चावल साफ कर रही थी भूलानाथ को रोते देख अपने आचल में छिपा लिया डर से कापते देख सब काम छोड़कर स्वयम भी रोने लगी भूलानाथ को डरा हुआ देखकर रोने का कारण पूछने लगी जल्दी से जल्दी उन्होंने खल्दी पिसी और भोलानाथ के हाउ पर लगाई घर में बहुत शौर मच गया भोलानाथ केवल धीनी आवाज में कापते हुए सां से सां कहते हुए मां के आचल में चुप रहे थे सारा शरीर थर-थर काप रहा था भूलानाथ आखे खोलना चाहते थे पर खुल नहीं रही थी मा बार बार उन्हें निहार रही थी और गले लगा रही थी उसी समय बाबुजी दोड़ कर आए वे उसे मा की गोद से अपनी गोद में लेना चाहते थे पर भूलानाथ ने मा का आचल नहीं छोड़ा क्योंकि उस साचल में उन्हें प्रेम और शंती मिल रही थी बच्चो पाठ तो आपने पढ़ लिया और पाठे पुष्टक के पहले दो प्रशन जो है अभ्यासकारिये के वो आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं तीसरा जो प्रशन इसके अंदर दिया हुआ है अभ्यासकार तीन में उन्तुक बंदियों को लिखेंगे